जी एंटर्टेर्मेंट जील ने कॉर्परेट गारंटी ली थी सिटी नेटवर्क में 120 के रोडर पे गी अब सिटी नेटवर्क के दिवालिया होने के बाद इंडसलेंट बैंक ने उस पैसे की डिमांड करी जी एंटर्टेर्मेंट से न्यूज ये पुरानी है न्यूज ये कोई नई न्यूज नहीं थी हाँ नया ये था कि जो वो एंटर्टेर्मेंट को लेके गए तो एंटर्टेर्मेंट ने इस केस को प्रोसीडिंग के लिए अप्रूव कर दिया अब जानने वाली बात ये है कि जी एंटर्टेर्मेंट के जो ड्राइवर है पुनित गोईंका पुनित गोईंका ने पहले भी इस मैंटर के बारे में आकर मार्किट में बता चुके हैं अपना जवाब भी दे चुके है कि वो लीगल लीज मैंटर को फाइट करेंगे क्योंकि उनके इसाब से ये पैसा उनका देना बन नहीं रहा है और जबकि कंपनी की कैश की भी इस्तिती बहुत अच्छी है अगर पिछले Q3 इस साल के मतलब Q3 क्वार्टर में देखें तो कंपनी बता रही है कि उचके पास 700 करोड रुपे का कैश भी है पर फिर आज कंपनी के शेर को हुआ क्या 1500 करोड रुपे का एमाउंट कंपनी को देना है और जिसके सामने आज एक समय मार्किट ने Zee Entertainment की 2000 करोड की मार्किट कैप को उड़ा दिया और जब मार्किट को यह अभास हुआ कि यह प्रॉब्लम इतनी बड़ी नहीं है तो शाम मार्किट बंद होते होते Zee Entertainment लगबग अपने कल वाले प्राइस पर वापस आ गया तो यहाँ पर देखने वाली यह चीज है कि आज जो नुक्सान हुआ है वो Zee Entertainment में इन्वेस्ट करने वालों का हुआ है जो वीक हैंड से उनको आज शेर से निकाल दिया गया और शेर इतना नीचे जाने के बाद उपर आकर बंद होता है तो इसका मतलब यह था कि लोगों ने उसको खरीदा भी है कुछ बड़े या स्मार्ट मनी ने यहाँ पर इसके अंदर इन्वेस्ट भी किया क्योंकि आप यह भी समझेए जीया इंटर्टेन्मेंट रो सोनी का मरज़र होने के बाद यह कंपणी मीडिया सेक्टर की सबसे बड़ी कंपणी बन जाएगी और दोनों गुरूप के मताबिक लगबग इनके पास ग्यारा बारा हजार करोड का कैश भी होगा और 15,000 करोड की सेल करने वाली कंपणी बन जाएगी और लगबग 2,000 करोड का उस पर प्रॉफिट आएगा तो कुल मिला कर अगर देखा जाए तो आज की गिरावट का कोई औचित्य नहीं है शेर में वीक हेंड को निकाला गिया और जो जी एंटेटेर्मेंट के यहाँ पर शेर को लिए बैठे है मैं उनसे यही क्योंगा कि शेर को ऐसी खबरों में आकर ना बेचें पैनिक ना लें बलकि जी एंटेटेर्मेंट के शेर का जो भाव चल रहा है यह इंवेस्ट करने का समय है यहाँ से जी एंटेटेर्मेंट आपको 40-50 परसेंट का रिटन बड़े आराम से देगा और कंपनी बड़ी कंफर्टेबल इस्तिती में है सेल्स कंपनी की अच्छी है मरजर होने के बाद एक नया रुख मिल जाएगा कंपनी का प्रॉफिटेबल कंपनी है कर्ज कुछ नहीं है कंपनी के ऊपर कंपनी को चनालने वाले जो ड्राइवर है गोईं का वो भी अच्छा है फिर यह नहीं समझ मैं आता कि ऐसे बिजनिसों में दिक्कत क्या है जो इतनी बड़ी सेलिंग आई एक ख़बर पे लोगों के शेयर को निकलवा दिया गया डिमेट से तो आप ही थोड़ा सा इस चीज को अध्यन कीजिए और मेरे साथ से पैनिक सेलिंग से बचिए और खासकर ऐसी कंपनियों में तो खासकर जहां पर सब कुछ ही अच्छा दिखाई दे रहा है और अगर कुछ बुरा था भी तो पीछे जा चुका है और इन खबरों से मर्जर पर कोई अंतर नहीं पड़ेगा यह मर्जर एक महीने बाद हो जाएगा दो महीने बाद हो जाएगा ज्यादा से ज्यादा इतना